अरे अरे क्या कर रही हैं आप, क्या कर रही हैं?
We are very thankful to you to bring our story out.
हाँ दोस्तों, जय हिंद। मैं Sushil Chetry मेरी चैनल में आपको हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, मेरा जो चैनल है राष्ट्रवादी और राष्ट्रहित के प्रति समर्पित है।
शेर की दहाड़ जो शेरा शेरा, अरे जंगल का राजा कौन?
राष्ट्र में ऐसा कुछ भी बात हो या कोई भड़काने वाली बात हो तो मैं उस मुद्दे को मैं ज़रूर आपके साथ साझा करता हूं। और अगर आप राष्ट्रवादी हैं और राष्ट्र के सपोर्ट करते हैं तो मेरे साथ ज़रूर जुड़े रहेगा। आज तक जो भी जुड़ा है उनको मेरे तहे दिल से शुक्रिया और धन्यवाद देता हूँ। आइए कुछ ऐसे मुद्दे आज डिस्कशन करने वाला हूँ जो आपको भी अच्छा लगेगा और कुछ टाइम के लिए बुरा भी लगेगा कि हम लोग जी रहे हैं इस अपने इंडिपेंडेंट भारत में तो कैसे जिए। एक ऐसा ही मूवी एक सामने आया है the kashmir files, जो बहुत ज़्यादा क्रेजी है पूरे वर्ल्ड के अंदर, पूरे भारत के अंदर। आज पूरे हिंदूवादी जो भी देशभक्त लोग हैं उसको फ्री में प्रमोट कर रहे हैं। जैसे हो सकता है आपने भी इस मूवी को देखे होंगे या उसका रिव्यू आपने देखा होगा, क्योंकि मैंने जब से ये फिल्म रिलीज़ हुआ है 11 मार्च से, तब से मैं कोशिश कर रहा हूँ कि देखने का, लेकिन बिल्कुल टिकट हाउसफुल है, नेट के अंदर बिल्कुल जीरो है, दिखाई नहीं रहा, तो हाउसफुल ही है। तो मुझे बहुत ज़्यादा इसको देखने का मन है। मैंने इसका चर्चा और इसका परिचर्चा बहुत सारा सुना हूँ। ये बहुत ही एक मूवी नहीं है, एक जो एक सही दिखाया है, जो भी आपको भी शायद ही पता नहीं होगा, मुझे भी इतना पता नहीं था, लेकिन आज मुझे पता चला एक इस मूवी के माध्यम से कि 1990 के अंदर भारत वर्ष के एक कश्मीर के अंदर कुछ ऐसा कांड हुआ था जो कभी भूल नहीं सकते। 90 के अंदर जब kashmiri pandit के इतना ज़्यादा बुरा हुआ उनके साथ, लेकिन आज तक 32 साल के अंदर उनका आवाज़ दबे रहे। एक बहुत हैरानी करने वाली बात है, जब भी हमारे देश के अंदर स्वाधीन हुआ था तब से देखो आज kashmiri pandit के साथ जो भी हुआ है उस पिक्चरों में साफ दिखता है। आज मैं विवेक अग्निहोत्री से धन्यवाद करना चाहता हूं कि एक निडर होके इस मुद्दे को एक मूवी के माध्यम से लोगों को सच दिखाया। शायद ही ऐसा दम बॉलीवुड में किसी का भी नहीं होगा। इसलिए आज जो भी देशभक्त है, जो भी राष्ट्रवादी है, आओ आओ सारे मिलकर ऐसे लोगों को सपोर्ट करें और ऐसे मूवी को सपोर्ट करें कि दुनिया के अंदर ये पता चले कि कश्मीर के अंदर kashmiri pandit के साथ क्या हुआ था।
We are very thankful to you.
अरे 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 क्या कर रही हैं आप, क्या कर रही हैं?
We are all Kashmiri.
We are thankful to you to bring our story out.
हमारे साथ क्या हुआ आपको, आपके बगैर कोई नहीं कर सकता था। जो ही आप आए मुझे लगा आपके पैर छू लूं। आपने हमारा दर्द, आपने हमारा दिल, जो वो औरत ने किया वो हमने सब ने देखा, वो हम सब ने देखा। मुझे लगा मुझे कुछ हो जाएगा मूवी देख देख के। आप हमारे लिए भगवान है और ये बच्चा, तुम्हारा जीवन बहुत सफल हो जाए, तुम बहुत आगे निकल जाओ बच्चे, तुम बहुत आगे निकल जाओ मेरे बच्चे, बहुत आगे निकल जाओ तुम। मेरा आशीर्वाद है मेरा बेटा, बहुत आशीर्वाद है। मेरे घर में मेरे छोटे चाचा को ऐसा ही मारा, आप हमारे भगवान हो।
शायद ही इस वीडियो देख के मैं उस दर्द को बयां नहीं कर पाऊँगा, बस महसूस कर पाऊँगा कि उनके साथ हुआ क्या था। उनके साथ जो भी नाइंसाफ़ी हुआ है आज पूरा वर्ल्ड ने देखा है और जाना है, और इसलिए जानना ज़रूरी है कि देखना ज़रूरी है, क्या पता आपके राज्य में कभी दोबारा ऐसा कभी फाइल्स बन जाए। तो इसलिए कि दोबारा आपके स्टेट का, आपके राज्य का ऐसा फाइल्स मत बनने देना। तो इसलिए जागरूकता होना बहुत ज़रूरी है। मैं इसलिए इस चैनल के माध्यम द्वारा आपको सभी को सूचित करता हूं कि आप निडर होकर ऐसे राष्ट्रवादी मुद्दे के ऊपर ज़रूर सामने लाइए। ऐसा कुछ भी होगा तो मेरे इस ग्रुप, मेरे डिस्क्रिप्शन में मेरे ग्रुप है, उसके अंदर ऐसा कुछ भी मुद्दा हो आप बेहिचक डाल सकते हो। उस मुद्दा को मैं ज़रूर अपने चैनल के माध्यम से मेरे जितना भी व्यूअर्स है उन तक पहुँचाऊँगा। ये मेरा कर्तव्य है, राष्ट्रहित सर्वोपरि मेरा धर्म है। और बस आप लोगों को यही कहना चाहता हूँ कि मूवी को एक बार ज़रूर देखें। अगर आपने नहीं देखा तो मेरे इस ग्रुप में है, ये एक चैनल के बरखिलाफ है, लेकिन आप इस चैनल को विजिट करोगे या इस चैनल ग्रुप के अंदर आप अगर शामिल होंगे तो उस मूवी को भी आप देख सकते हो फ्री में। तो ये आपके लिए है, जो भी राष्ट्रवादी है तो ज़रूर जुड़िएगा और सपोर्ट करिएगा। अगर आप आवाज़ निकाल नहीं सकते तो ज़रूर कुछ ना कुछ तो लिखिएगा, ये आपका हक बनता है। अगर आप राष्ट्रवादी है तो आपके मुंह से ऑटोमेटिकली ये सब निकलेगा कि मैं एक राष्ट्रवाद हूँ और राष्ट्र को ज़रूर सपोर्ट करूँगा। हाँ, एक रिटर्न साइड से हो या खुलेआम सपोर्ट कर सकता है, आपको कोई नहीं रोकेगा। तो वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। अगर आप राष्ट्रवादी है तो ज़रूर सपोर्ट करिए ऐसे लोगों को जो राष्ट्र के खिलाफ है, और राष्ट्र को मुद्दे को उठाना आपके फर्ज बनता है। अगर इतना भी नहीं कर पाए तो आप इस जन्म लेने का आपके कोई अधिकार नहीं है, मैं ये दिल से कहता हूँ। तो आइए हम सारे मिलकर अपने राष्ट्र को एक मजबूत राष्ट्र बनाने में मदद करते हैं। धन्यवाद पूरा वीडियो देखने के लिए। आप सभी को जय हिंद, जय भारत, Vandemataram.
कैसी लगी the Kashmir files?
इसको मूवी बोलना बंद करो आप।
जी सर।
ये पिक्चर नहीं है ये एक सच्चाई है इस देश की, जो हमारे देश के सेकुलर शब्द भी मत बोलो उनको, हिजड़ा कायर बोलो उनको।
जी। जी।
उन लोगों ने ये सच्चाई छुपा के रखी है। धन्यवाद दूंगा इस डायरेक्टर को जिसने ये सच्चाई बाहर लाया, और जूता मारे उन सेकुलरों को, उन कुत्तों को जिन्होंने इतनी सच्चाई छुपा के रखी है, इस देश को बर्बाद किया है। हर चीज मालूम है। क्या 1947 में कितने हम बर्बाद हुए आप लोगों को मालूम है? कितने हिंदुओं के पे अत्याचार हुआ क्या आप लोगों को मालूम है? किसी किताब में पढ़ाया गया कि वहां से औरतों को नंगा करके जब वो निकलती थी हिंदू औरतें तो उनको नंगा किया जाता था? हमारे देश की किसी किताब में पढ़ाया गया? लेकिन हिटलर ने क्या किया ये पढ़ाया गया? कौन लगता था हिटलर हमारा? ये क्या जिन्होंने इतिहास लिखा उनका बाप था? रोना क्यों नहीं आता? लोग नामर्द है इस देश के। मुझे तो अफसोस इस देश के यूथ का है। जब मैं टॉकीज में बैठा था ना तो मेरे पीछे कुछ जवान लड़के हंस रहे थे। अगर उनकी माँ बहनें वहां होती तो वो हंसते। ये पिक्चर नहीं है, ये हमारे देश की सच्चाई है। करवाइए, ये बर्बाद किया है हमारे देश को। ये नामर्द है। ताली मत बजाओ, नफरत करो। सबसे पहले नफरत उन हिंदुओं से करो जो सेकुलर है, नहीं तो हमारे आने वाली पीढ़ी बर्बाद हो जाएगी। मैं आप लोगों को बोल रहा हूँ, बहुत बर्बाद किया हमारे देश को, बहुत हुआ है। अरे नफरत करता हूँ, मुझे किसी मुसलमान से नफरत नहीं है, मुझे नफरत है देश के उन हिंदुओं से जो इन लोगों को पालते हैं। नफरत है सेकुलरों से। मर जाओ भड़वो। शिवाजी ने अपना सिर कटा लिया, महाराणा प्रताप समझा गए, लेकिन इस देश को बर्बाद किया तो सेकुलर हिंदुओं ने, किसी दूसरे ने नहीं। किसी बाहर के आक्रांता में हिम्मत नहीं थी कि हमारे देश को बर्बाद कर देता। हमारे देश को बर्बाद किया है हमारे देश के सेकुलर हिंदुओं ने। शिवाजी अगर हारे हैं या वो जीत नहीं पाए तो हमारे देश के सेकुलर हिंदुओं के लिए। महाराणा प्रताप अगर इस देश को आजाद नहीं करा पाए तो हमारे देश के गद्दारों के लिए। और आज भी गली गली में गद्दार है। इन गद्दारों से व्यापार करना बंद करो, इन गद्दारों से बहन बेटियां देना बंद करो, इनका पानी पीना बंद करो। अगर मेरा सगा भाई भी सेकुलर है।